पितृ पक्ष का दौर चल रहा है. अब की बार पितृ पक्ष का आरंभ ग्रहण योग के साथ हुआ है और समापन भी ग्रहण योग से हो रहा है. दरअसल ज्योतिष गणना के अनुसार चंद्रमा राहु के साथ गुरु की राशि मीन में रहने वाले हैं, जिससे ग्रहण योग का निर्माण भी हो रहा है. लेकिन ग्रहण योग के साथ पितृ पक्ष में कई शुभ संयोग भी बन रहा है. पितृ पक्ष के दिनों में कन्या राशि में सूर्य और बुध ग्रह की युति बनेगी तो तुला राशि में शुक्र का गोचर होगा. पितृपक्ष के प्रारंभ में चंद्र ग्रहण और पितृपक्ष के समापन में सूर्य ग्रहण लगने जा रहा है. धार्मिक ग्रंथों के मुताबिक पितरों का निवास चंद्रमा के पिछले भाग में माना जाता है और धार्मिक मान्यता के अनुसार सोम यानी चंद्रमा पितरों को दिए जाने वाले तर्पण, जल आदि का पितरों तक पहुंचाने का कार्य भी करते हैं. पितृपक्ष में बनने वाले इस योग का प्रभाव राशि चक्र के 12 राशि पर भी देखने को मिलेगा, जिसमें कुछ राशि के जातक को पितृ पक्ष में कई खुशखबरी भी मिल सकती है, तो किसी को सावधान रहने की ज़रूरत है. तो चलिए आज हम आपको इस रिपोर्ट में बताते हैं कि पितृ पक्ष में बनने वाले संयोग से किन राशि के जातक की किस्मत खुलने वाली है. दरअसल अयोध्या के ज्योतिष पंडित कल्कि राम बताते हैं कि पितृ पक्ष में 15 दिनों के दौरान कई अद्भुत संयोग का निर्माण भी हो रहा है, जिसमें सूर्य और गुरु के बीच नमन पंचम योग बन रहा है, तो दूसरी तरफ कन्या राशि में सूर्य और बुध ग्रह की युति तो तुला राशि में शुक्र ग्रह का गोचर होगा. इसका प्रभाव राशि चक्र के 12 राशि के जातक पर देखने को मिलेगा, लेकिन 5 राशि ऐसी हैं जिनको पितृ पक्ष में कई खुशखबरी मिल सकती हैं, जिसमें मिथुन राशि, कर्क राशि, कन्या राशि, धनु राशि और कुंभ राशि शामिल।